मान लिजिया आपसे कोई पूछ दे कोई भी पूछ सकता है कि ओ प्लस ओ बराबर क्या होता है ओ जोड ओ बराबर क्या होता है दोस्तों तो ये होता है आप देखिए ये पहले सवाल से इसका कनेक्शन है कैसे ये क्या हो गया ये हो गया हस्व स्वर जिसको बोलने में जिसको बोलने में हस्व से थोड़ा ज्यादा समय लगता हूँ उसको दिर्ग स्वर बोलते हैं तो स्वर होते हैं तीन परकार के option number C यहाँ पर right हो जागा दोस्तों एक होता है हस्व स्वर एक होता है दिर्ग स्वर एक होता है पुलूत स्वर पुलूत मतलब बहुत ज्यादा समय लगता है बोलने में जैसे कि ओम हो गया ओम कितना लंबा समय लग रहा है तो यह पुलूत स्वर हो गया और हस्व किसको कहते हैं जैसे कि एक दम कम समय ओ हो गया ई हो गया उ हो गया और इससे थोड़ा सा ज़्यादा लगेगा समय आ, दिर्गई, दुर्गव, तो ये आपका हो गया option number C, स्वर्थिन परकार के होते हस्व, दिर्ग और पुलूत, अब देखिए दूसरा सवाल क्या है, दूसरा है कि हिंदी भासा में वो कौन सी ध्वनिया है, जो स्वतंद्र रूप से लिखी जाती है, या बोली जाती है, मतलब उसको किसी के सहारी के जुरूरत नहीं होती है, तो option number A आपका बिल्कूल बिल्कूल right हो जाएगा, क्योंकि स्वर्थ जो होता है, जैसे कि O हो गया, A हो गया, E हो गया, इसको किसी के सहारी के जुरूरत नहीं होती है, अब यहापे क हो गया, य को में ओ आ रहा है न तो को को बोलने के लिए ओ के सहारी के जरूरत है अब टा है तो टा आ तो इसमें आ छुपा है न तो को बोलने के लिए आ के सहारी की जरूरत है मतलब टा को बोलने के लिए आ के सहारी की जरूरत है तो ऐसे कह सकते है आप जैसे की कु है यहाँ पे कु उ इसमें उ छुपा हुआ है, मतलब उ के सहारे की जो रुरत है, तो ब्यंजन क्या होता है न, सुवर का सहायता लेता है, अब आगे देखिए तो यह हो जाएगा आपका सुवर, इसको किसी के सहारे की जो रुरत नहीं है, अब बोलना है तो अ में कुछ भी छुपा नहीं रहता अब अगला देखिए उपर की और जाने वाला इस वख्यांस का एक सब्द में इसको आपको निरूपीत करना है कि उपर की और जाने वाला इसको क्या कहते हैं इसको दोस्तों बोलते ऊर्ध गौआमी यह ऑफ्सन नंबर भी आपका यहां पे बिल्कुल बिल्कुल राइठ हो अगला देखिए संग्या के कितने भेद होते हैं संग्या के कितने भेद होते हैं दोस्तों बताइए पाँच भेद होते हैं ब्यक्ति वाचक संग्या जाती वाचक संग्या भाव वाचक संग्या समुह वाचक संग्या और पदार्थ वाचक संग्या मैटरियल नाउ जिसको करताने करम को करण से संपर्दान के लिए यानि कि संपर्दान को के लिए आपादान से संबंध का किकी आरेड़ी अधिकरन में पैपर सम्मोधन हे वारे तो यह आठ प्रकार के होते हैं तो इसमें क्या चुपा है ने चुपा है ने चुपा है न तो करताने यह फर्मूला है क परम को तो यह करता ने हो जाएगा यानि कि ओफ्सन नमबर ए आपका राइट हो जाएगा यहाँ पर अगला है कि गणेस में किनकिन वर्णों की संदी होई है गणेस में किनकिन वर्णों की वर्ण पूछ रहा है अब यही सब पूछ रहा है ठीक है यहाँ पर सब्दों की इसा दिर्गई होता है तो गड़ प्लस इस ये संदी भी छेद हो गया ठीक है लेकिन किनकिन वर्णों की अगर कहेगा तो ड़ो में क्या चुपा है ड़ो में ऑ चुपा है तो अ चुपा है नहीं यहां पे और यह इस में ए में क्या चुपा है ऑ प्लस इ दिर्गई चुपा ह गडेश नरेश सुरेश महेश तो वहाँ पे क्या होता है कि दिर्गहई वला रहता है ठीक है और जहांपे जैसे इंडर होता है वहाँ पे हरसाई रहता है जैसे नरेइंद्र हो गया जोड इस, ऐसे ही आपको कहीं भी दिखेगा, ठीक है, ये नहीं कि टोपी हटा देंगा उपर वाला, ये नहीं हटेगा, तो यहाँ पर इस लिए टोपी रहेगा क्योंकि यहाँ पर जोड इस होजाएगा, ठीक है, और गर में डौप और अचुपा है, और ये इस में यहाँ दिर्गही चुपा है, तो यह आपका option number B right हो जाएगा, अगला देखिए, गोल घर में कौन सा समास है गोल घर में कौन सा समास है तो यहाँ पर दोस्तों हो जाएगा आपका करम धारे समास, करम धारे समास क्या कहता है, कि प्रथम पद दूसरे पद का बिसेस्ता बताता है ठीक है, जैसे कि गोल घर, इसका पहचान क्या है है जो, देखो, है जो और यह के समान के समान, यह छुपा रहेगा बीच में, यह छुपा रहेगा है जो के समान, कैसे? गोल है जो घर, बीच में है जो छुपा है न है जो तो यह है जो छुपा रहेगा या के समान के समान कैसे जैसे कि मिरिग नयन लिखा है मिरिग नयन तो मिरिग के समान नयन तो बीच में के समान चुपा है तो है जो और के समान अगर छुपा रहेगा तो वो करमधारे समास होता है यानि कि पर्थम पद दूसरे पद की विशेस्ता बताता है, पर्थम पद क्या हुआ ये हो गया आधा पर्थम पद, ये हो गया दूसरा पद, तो पर्थम पद क्या करता है दूसरे पद के विशेस्ता, यानि कि घर की विशेस्ता करता है जैसे कि निलकंट हो गया तो निला हो कंठ अर्थात भगवान सीव ऐसे करके और इसमें ज्यादतर भगवान का नामी होता है ज्यादतर देखिएगा लंबोद और गजानन यह सब रहेगा दिवगु में क्या होता है संख्या पूर्वेद भीगु मतलब त्रिभूज त्रिकोंड यह सब रहेगा दोंद समास क्या होता है माता पीता माता और यह पीता बीच में माइनस कचिन रहेगा ठीक है अब यहाँ पर चले देख लेते हैं अगला यहाँ पर सवाल है कि स्वयंबर सब्द में कौन सा उपसर्ग है तो इसमें उपसर्ग मतलब सब्द के प नमबर ए सही हो जाएगा यानि कि स्वयम होगा इसमें उपसर्ग जैसे कि आपको यहां पर लिखा है अमालो हार लिखा है ठीक है तो हार में प्रो लगा देंगे तो इसका अर्थ बिल्कुल बदल गया प्रहार किसी भी प्रहार करना अब यहां पर हार लिखा है ठीक है हार इ जाएली मतलब यह प्रति क्या हो गही इसमें उपसर्व हो गया अब यह लिखा हुआ कि डर ठीक है डर शक्तरभ एक अलग ही सब्ड है लेकिन इसके आगे कशने लगा देते हैं तो नीडर हो जाएगा मतलब सब्ड का ऐर्थ हा करन से काल गया और यह नी जो हो गया, वो उफ्सर्घ हो गया, इसी तरह से करन लिखा है, करन, इसके डिया जहांट कि अनुकरन करना, फोलो करना तो यह हो गया, अनुफऑ curious को हो गया इसमें, आगरा देखे, इन में से पिर्थ्वी कॉन सा सब्द में है, पिरर्थ्वी, पिर उसी रूप में चलाने में है तो वो तद्वह हो जाता है और बिगड़ा रूप जो होता है वो तद्वह हो जाता है जैसे कि अगनी है अगनी जो है वो तद्वह हो जाता है लेकिन इसी का बिगड़ करके आग हो गया तो यह तद्वह हो गया और देशा सब्द मतलब जो इसा फर्मुडरा होता है, लितू सानाम दनता, मतलब की, यह सब क्या होता है, और दानती जाह सब दाथ से उचाहुजान स्ठान होता है, आप बीना दात में अपने जीव को सटाए बोलके देखाए आप तो बोलिये और आपका जो जीव है ना उपर वाले दात में सटेगा बीना सटाए अगर बोलिये तो तो बोला जाएगा ठीक है आपसे तो बोला जाएगा तो थो दो धो नो सो यह सब बोलने के लिए क्या होता तो चाहे न कि दात में सटाना जरूरी है, नहीं तो तब लहीं बोलाएगा, तो ये क्या हो गया, तो कहड़ाना अस्थान हो गया, जिसे प है, प हो बोलने कलिए ओट बेना इस आज भी सटे नहीं बोला जागा, तो प क्या है, ओट, इसका उचाहन अस्थान ओठ है को जो है अकुवी सर्जन या नाम कंठ है इसका फर्मूला है तो इसमें क्या को कंठ उचाना अस्थान है कंठ से होता है नासिका अनुस्वार जो नासिका लिखा है नासिका लिखा है अनुस्वार मतलब जो कंपनी लिखा है तो यह अनुस्वार जो है यह नासिका अस वसका करणकर्परशाद है और यह राष्ट अर्थ कैसा नुसारत्व्थ के सब्दों के कितने वेध होते हैं और दो भेद होते हैं सार्थक और नीरणत्रथक दो अर्थक कल्हरण होते हैं और निरर्थक मतलब होता है जिसका कोई और्थ न निकले, जैसे कि मालो कोई सब्ध हो गया, इंडिस, कुछ भी आप बोल दीजिए, एंगडी बोल दीए, अब उसका कोई और्थ ही नहीं है, तो उत्पती के अधार पे सब्ध के चार भेद होते हैं, तत्सम, तदभव, देशाज, और बिदेशाज, ठीका है, यह उत्पती के अधार पे हो गया, ऐसे ही पुछ पुछ के एकजाम में कंफ्यूज करता है, एक और 11 होना, इस मुहाबरी का क्या अर्थ है, एक और 11 होना, मतलब कि एकता में सक्ती होना, अगर दोनों भाई मिल जाए, तो एक और 11 हो जाएंगे, कोई इनको हिला नहीं सकता है, और 9-11 मतलब कि वो मेरा कर्ज, पैसा ले करके 9-11 हो गया, मतलब भाग गया, यह आप दे अंसर नहीं पता है, कोमेंट बोक्स में भी आप नहीं देख पा रहे है, तो जाएंगे, नीचे एक डिस्क्रिप्शन होता है, विडियो के डिस्क्रिप्शन में जाए, वहाँ पे लिंक दिया गया है, टेलेग्राम मेरे चैनल का, उसको लिंक पर क्लिक करके, आप मेरे टे डिया पूरा मिल जागा चाहे, तो आप डाउनलोड भी कर सकते हैं,